पुरु केंद्रिये कानून मंत्री असुनी कुमार का कहना है कि कॉंग्रेस के 29 नेताओं ने जिनोंने कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी को नेत्रितु परिवर्तन को लेके पत्र लिखा था दरसल उन्होंने पार्टी मर्यादा का उलंगन किया है उसके खिलाफ काम किय असुनी कुमार का कहना है लेटर में इन नेताओं ने एक्टिव और विजिबल लीडर्शिप की बात कही कही ने कहीं ये सोनिया गांधी के नित्रितु पर सवाल उठाता है असुनी कुमार का कहना है कि क्या ये नेता मानते हैं कि सोनिया गांधी एक विजिबल और एक्टि पर बैठे हुए थे ऐसे नेता आगर बैठक करके लेटर को ड्राफ्ट करते हैं और कॉंग्रेस अध्यक्ष को भेज़ते हैं ये कहीं न कहीं पार्टी की मर्यादा का उलंगन है उसके खिलाफ काम किया है इन लोगों ने और साथ ही एसुनिकुमार ने कहा है कि अब इस पूर मामले का पठाक्षेफ हो जाए देखिए लाजमी था कि सारी वर्किंग कमिटी ने उनीक कानु मोदर करना था क्योंकि कॉंग्रस पार्टी में उनसे बड़ा नित्रति आज किसी का है नहीं सारी दोस्तान में कांगर्स नगर किसी एक व्यक्ति को सर्वसमत्ती से मानते हैं सुनिया गांदी ऑर सोनिय गांधी ने अपने कुशल निद्तों से दो बार किखल स्कॉर्ट कीजिछ परों में औवन से अजिए बनुख मुझे लगता है कहीं दो छी नी च्थी लिखी है विगूफ शूट हूई है और कांगर्स जन इसलिए आठ थे क्योंकि जिस तरह की सवाल उठाए गए स्वाल युण सुन्या गांधी के नितुत्य पर वो कांगर्स पार्टी को मजबूती देने का काम किया और पिछले साल जब वो नहीं बनना चाहते थी अदेक्शन तब भी कांगर्सनों ने लिटरली उनसे भीख मांग कर नित्युत्र करने के लिए कहां जब उन्होंने जिम्मेवारी संभाली तो आज उनके ऊपर प्रशंच लगा जा रहा है यह उचित नहीं है इसलिए मेरा मानना है कि अब जो हुआ सो हुआ उसको भूल जाना चाहिए और कॉंगर्स पार्टी को शिशक्त करना चाहिए क्योंकि देश में एक शिशक्त ऑपोजिशन जरूरी है ताकि हम डेमोक्राटिक धार्चर को बरकरार रख सक सोना जीरी ने बड़ा दिल अपना हमेशा दिखाया है और उन्होंने अपने कल कर्क्रूडिंग बयान में ये भी कहा है जो हुआ सो हुआ अब आगे साथ चाहिए क्योंकि ये साला परिवार है परिवार में कुछ राय मुक्तलिफ हो सकती है मगर आने वाले समय पे बहुत क साथी असुनी कुमार ने ये भी आगाह किया कि अगर ये मामला आगे भी चलता रहा तो कहीं न कहीं बीजेपी को और दूसरी पार्टियों को कॉंग्रेस के अंदुरूनी मामले पर सवाल उठाने का मौका मिलेगा अजेजा गो नीज दिल्ली